एलो फ्रेंड वेल्कम टो चैनल हार्मोनियम गुरू दिस इस गुरुट प्रिसिंग आज हम निकालेंगे रश्के कमर गाना और मैं आपको बताओंगा इसका राग कैसे पता चल सकते हैं देखिए पहले भी मैंने कुछ वीडियो जा लें मैंने आपको बताया था कि आप गान मैंने आपको पासिण कटिसे में महिए पहले निकाला कहना इसका यह भीघिए कि आपको बताया झाला हूगा लेंगी तो मैंने मैं इसका सगुन ओणा होगा जाने किondi इसके स्केल 것으로 रहेि हैं मेरे रश के कमर सा, मेरे रश के कमर सा, तो ये इसका स्केल है, सा, ये स्केल है, ठीक है, अभी हम यही गाना निका लाइं, देखें, मेरे रश के कमर, तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई, मजा गया, अभी देखें, ये मैंने पूरा फ्रेज बजा लिया, तो मेरे को पता चल लगा, ये जहां से हम शुरू करें, वो आपका सा होता, ये सा है, पहले हमने किया, सा, मेरे रश के कमर सा, जो सा है, इसका ये है, गाना उठ रहा है, आपका कोमल लगा से, मेरे रश के कमर, गारे सा, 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 मेरे रश के कमर, तूने पहनी नजर, रे मारे सा, नी धानी, ठीक है, ये दूसरी लगने, अभी इसमें किया, सा लग रहा है, आपका शुधरे लग रहा है, कॉमल का लग रहा है शुद्ध मा लग रहा है और यहां पर आपका कॉमल नहीं लग रहा है ठीक है कॉमल धा लग रहा है ठीक है फिर आपका ये पा और ये आपका मा तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये आपका राग दर्बारी बना देखे सारे गामा पदनिसा, सानीधा पमागरे सा सारे गामा पदनिसा, सानीधा पमागरे सा तो यह जो गान है आपका राग दर्बारी में इस तरहने कहा है तो इस तरह को साँ है, छाई है, सारे गोपन पमागरे सा युषरह को पर ही उसी जानी और मैं सुरू कौन वान कि मेरे रश के कम तू ने पहली ये सा तो इस से पहल के बनीती आपन है ठीक है धाग कनफव जब नजर से ये ये आपका सारे गामा तुसकी जैसे ये मा है जब नजर से मापा धाधा मिलाई मजा गया तो इस तरीके से सा कोमल नी कोमल धा पा मा तो ये आपका राग दरबारी है थे इसलिए जो आपका गीत है राग दरवारी में जाका अधृ को नहिसे एंबारीय को पगणा सकते हैं ठीक है अब ये इसका स्केल था और इसका राग दरवारी यहां से बार रख मेरे रश के कम तूने पहनी नजर जब नजर जे मिलाई मजा गया अब आप इस तरीके से निकाल सकते हैं तो कोई भी दिक्षत हो कॉमेंट करिए यही तरीका है तरीका है जाए जख है गाना निकाले गाने का राग पहचाने का सबसे पहले आप स्केल फाइंड करो कि आपको निकालना कहां से एगाना उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस चालो होता है ठीक तो होग आपको यह अच्छे समझ लगा होगा तो धन्यवाद मिलते अगले वीडियो में